एवरीवन, कोविड नाइन्टीन के पीरियड में दांतों की देखभाल कैसे करें, क्या एक्स्ट्रा चीज़ें हमें करनी है, और वो एक्चुअली एक्स्ट्रा नहीं है, वो हम अगर ज़िंदगी भर फॉलो करते रहते हैं तो शायद हमें दांतों की समस्याएँ काफ़ी कम हों। तो एक तो हम उसके बारे में चर्चा करेंगे, दूसरा हम ये भी जानेंगे कि दांतों से संबंधित भ्रांतियाँ क्या हैं, क्या ऐसी बातें हैं जो कि दांतों के बारे में लोग मिथ्स जानते हैं जो कि गलत बातें हैं, केवल भ्रांतियाँ हैं। हम उनकी भी चर्चा करेंगे और साथ ही में हम ये भी जानेंगे कि जो भी चीज़ें हमारे दांतों से प्रॉब्लम्स होती हैं वो आखिर क्यों होती हैं, क्या क्या कारण है जिनकी वजह से हमें दांतों की समस्याएँ होती हैं। तो कारण जानेंगे, उनका निवारण जानेंगे और साथ ही साथ मेंटेनेंस भी जानेंगे। प्रोग्राम शुरू करते का संवाद, जिसमें हम दांतों की समस्याओं का कारण, निवारण और भ्रांतियां, ये सारी की सारी इन सभी बातों पे चर्चा करेंगे, संवाद करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं जन सरोकार मंच का आभार व्यक्त करती हूँ देवेंद्र जोशी जी का, जिन्होंने ये मौका दिया कि मैं आप सबके रूबरू हूँ और हमें एक दूसरे से मिलने का मौका मिल रहा है। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि दांतों की बनावट कैसी होती है, कि जो हमें दांतों की समस्याएँ होती हैं वो क्यों होती हैं। वो सब कुछ डिपेंड करता है कि अगर आप दांतों के बारे में जान जाएं तो शायद जो हम निग्लेक्ट करते हैं या नेग्लिजेंस होती है हमारे से वो ना हो। तो सबसे पहले अगर हम दांतों की बात करते हैं तो दांतों की बनावट में सबसे जो प्रथम लेयर होती है उसको कहते हैं enamel. And enamel is the hardest substance of human body. उससे बढ़कर स्ट्रॉन्ग कोई सब्सटेंस नहीं है। और अगर हम ये कहते हैं कि हमारे दांत में कीड़ा लग गया या हम अपने दांतों के इनामल की देखभाल नहीं कर पाए, तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे strongest portion of the body को हमने गला दिया। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारे दांत की बनावट है वो कुछ इस तरीके से होती है। ये हमारा दांत है, ये इसका इनामल है, और ये इनामल स्ट्रॉन्गेस्ट होने के बावजूद इसके ऊपर ढेर सारे पिट्स एंड फिशर्स होते हैं, यानी कि गड्ढे होते हैं, और ये इस तरीके के गड्ढे होते हैं। और क्योंकि ये गड्ढे होते हैं और यहाँ पे जब आप खाना खाते हैं तो खाना फंस जाता है, और जब खाना फंस जाता है और आप अच्छे से ब्रश नहीं करते हैं तो वो खाना वहीं पे रह जाता है, जो कि मुंह के अंदर सैकड़ों मिल सैकड़ों या मिलियंस बिलियंस ट्रिलियंस बैक्टीरिया रहते हैं, उनका घर ही है मुंह। तो अगर वो ओरल कैविटी के अंदर इतने बैक्टीरिया पहले से ही हैं और वहाँ पे फूड इम्पैक्शन है, तो वो फूड बैक्टीरिया को निमंत्रण देता है, बैक्टीरिया वहाँ आता है, धीरे धीरे करके अपनी कॉलोनी स्थापित करता है, और जो बैक्टीरिया का बाय प्रोडक्ट है वो एसिड होता है।
और ये एसिड दांत को घुलाने लग जाता है, जिससे कि दंत क्षय शुरू हो जाता है, यानी कि केरीज लगनी शुरू हो जाती है। कोई जो हम कहते हैं कि दांत में कीड़ा लग गया, वो वाकई कीड़ा नहीं होता है, लेकिन इट इज़ डेंटल डिजीज ऐसी है जिससे कि दंत क्षय शुरू हो जाता है, तो इनेमल यहाँ से गलने लगता है। अब जब इनेमल गलने लगता है तो वाकई पेशेंट को कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन उसको एक ब्लैक डिस्कलरेशन दिखता है अपने दांतों में, एक स्टेन टाइप का दिखता है, जो कि अगर आपने तभी भी वो चीज़ देख ली तो अगर आप डॉक्टर के पास जा करके उसका निवारण कराते हो तो केवल आपके फिलिंग मात्र से काम हो जाएगा। लेकिन हमें दर्द तो होता नहीं है, इसलिए हम डॉक्टर के पास जाते नहीं हैं। और होता यह है कि ये जो दंत क्षय है ये बड़ा होता जाता है, लिहाजा जो आप खाना खाते हैं वो और और खाना भरता चला जाता है इस कैविटी के अंदर, क्योंकि कैविटी का साइज पहले तो छोटा सा था लेकिन अब बड़ा होता चला गया और धीरे धीरे करके ये दंत क्षय चला जाता है दांत के दूसरी सतह में। दूसरी सतह है डेंटिन। जैसे ही डेंटिन के अंदर दंत क्षय प्रारंभ होता है, ये ये तो हेल्दी दांत है, देखिए इसके अंदर कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे काला काला कीड़ा जो लगना शुरू हो गया, तो अब ये दंत क्षय दूसरे लेयर में जाता है जो कि डेंटिन है। डेंटिन के पास में ट्यूब्यूल्स होती हैं जिनके अंदर फ्लूइड होता है, और इस वजह से अगर डेंटिन तक कीड़ा पहुंच जाता है या आपका दंत क्षय पहुंच जाता है तो फिर दांत में सेंसिटिविटी शुरू हो जाती है, यानी कि आपको ठंडा और मीठा लगना शुरू हो जाता है। अभी भी वक्त है, आप डॉक्टर के पास जाएंगे, फिलिंग हो जाएगी और दांत बिल्कुल ठीक हो जाएगा, पहले जैसा हो जाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम कोई डिसेंसिटाइजिंग टूथपेस्ट देख लेते हैं, क्योंकि हमने बहुत सारे एड्स देखे हैं जिसमें ये बात होती है कि भाई ये टूथपेस्ट लगाइए तो आपकी सेंसिटिविटी ठीक हो जाएगी, तो हम टूथपेस्ट से पेस्ट करने लग जाते हैं और धीरे-धीरे करके अगर हमारी सेंसिटिविटी ठीक हो जाती है तो फिर से हम डॉक्टर को निग्लेक्ट कर लेते हैं। अब हम तो डॉक्टर को निग्लेक्ट कर लेते हैं, हमें ऐसा लगता है कि हमारी सेंसिटिविटी ख़त्म भी हो गई या कम हो गई, लेकिन सच बात तो ये है कि वो जो डेंटल डीके का प्रोसेस है वो और आगे बढ़ता जाता है और पहुंच जाता है तीसरी सतह में, जिसको कहते हैं पल्प। और पल्प के अंदर है ढेर सारी धमनियां, शिराएं, नर्व्स, यानी आर्टरीज, वेन्स, सारी वेसल्स और नर्व्स पल्प के पास में है। और ये पल्प है जो कि इतनी रिच है वैस्कुलर सप्लाई में, इसके पास में इतना ब्लड है, इसके पास में इतना नर्व सप्लाई है कि जब ये डेंटल डीके तीसरी लेयर तक पहुंचता है तो अब दांत की वेसल्स में कंजेशन शुरू हो जाता है, ट्रैफिक जैम। जितना खून आ रहा है दांत के अंदर उसी गति से वो बाहर नहीं जा पाता, इस वजह से ट्रैफिक जैम हो जाता है इन वेसल्स के अंदर और दांत दर्द करने लगता है।
अब पहले तो दांत जब डेंटिन में था दंत क्षय, तब तो वो केवल मीठे और ठंडे को ही रिस्पॉन्ड करता था। अब वो गर्म को भी रिस्पॉन्ड करेगा, साथ ही दांत में दर्द भी शुरू हो जाएगा और कभी-कभी दांत खाने चबाने में भी तकलीफ करेगा, यानी कि दांत टेंडर हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अब तो हमें डॉक्टर के पास में जाना ही है। क्यों? क्योंकि अब तो हमें दर्द हो रहा है, रात में हम सो नहीं पा रहे हैं, दांत पे दांत रखने पे तकलीफ है। तो देखिए, ये दांत में आपको कितने समय, ये पूरी प्रक्रिया में कोई एक दो दिन नहीं लगते हैं, इस पूरी प्रक्रिया में लगते हैं कुछ महीने या कभी-कभी साल भी लग जाते हैं, और डिपेंड करता है कि आपकी इम्यूनिटी कैसी है उसके हिसाब से। और हम इतने टाइम तक निगलेक्ट करते रहते हैं और जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो कहते हैं कल तक तो कुछ भी नहीं था, आज ही दर्द हुआ। नहीं साहब, आज दर्द नहीं हुआ है, आज आपने दर्द को महसूस किया है, जबकि दांत आपसे हेल्प मांग रहा था बहुत समय से, लेकिन आपने उसकी बात नहीं सुनी। तो हम कहते हैं ना कि डेंटिस्ट्री बहुत एक्सपेंसिव है, तो डेंटिस्ट्री खर्चीली नहीं है, लापरवाही खर्चीली है, क्योंकि हम इतनी लापरवाही इतने दिनों तक करते जाते हैं, इस वजह से हम इस पोजीशन में आ जाते हैं कि अब हमें Root canal ट्रीटमेंट कराना पड़ता है, और Root canal ट्रीटमेंट का खर्चा भी ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू फिलिंग, और साथ ही में वक्त भी ज़्यादा लगता है और उसके लिए एक एक्सपर्टीज़ की भी ज़रूरत होती है। तो कहने का अर्थ यह है कि prevention is better than cure. अगर आप पहली बार ही अपने दांत की आवाज़ सुन लें तो शायद हम इस सिचुएशन में पहुंचे ही नहीं। तो हमें ये समझ में आ गया कि किस तरीके से हम अपना दंत क्षय रोक सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि जो हमारे दांतों के ऊपर एक लेयर रोज़ बनती है जिसका नाम है प्लाक, वो प्लाक आप ब्रशिंग के द्वारा रिमूव कर सकते हैं रोज़, लेकिन अगर आप उस प्लाक को किसी कारणवश रिमूव नहीं कर पाते हैं तो वही कैलकुलस में तब्दील हो जाती है, मतलब वो कठोर हो जाती है लेयर और वही प्लाक कैलकुलस का रूप ले लेती है, कैल्सिफाइड हो जाती है और वो ब्रश के द्वारा नहीं निकाली जा सकती। उसके लिए आपको किसी एक डेंटल प्रोफेशनल की या डॉक्टर की ही ज़रूरत पड़ेगी। तो जो प्लाक है उसको हम क्यों नहीं निकाल पाते हैं सही से? क्योंकि कई बार तो भाई कई लोग तो सोचते हैं कि रात में ब्रशिंग इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, कई लोग सोचते हैं सुबह ब्रशिंग कौन करेगा, रात ही में किया हमने ब्रश तो अब सुबह करने की ज़रूरत नहीं है। और कुछ लोग तो इतने ज़्यादा, स्पेशली बच्चे, बच्चे तो बला टालते हैं कि जैसे तैसे इस ब्रश से मुक्ति मिल जाए, बस जैसे ही मम्मी पापा की आंख बची नहीं कि बाथरूम में गए, फट से कुछ कुछ किया और बाहर चले आए।
कि the work is done but actually अगर आप इस तरीके से ब्रश करते हो और हम भी बच्चों को डरा धमका करके ब्रश कराते हैं, वो कभी नहीं करेंगे। तो हमें बच्चों के साथ में भी प्यार से उनको समझा करके कि ब्रश क्यों ज़रूरी है और उनके साथ में खड़े होकर के हमें ब्रश करना चाहिए, वो भी करें और हम भी करें, ताकि हम भी देख लें कि वो कैसे ब्रश कर रहे हैं और वो भी देखें कि मम्मी पापा कैसे ब्रश करते हैं। तो ये कुछ बातें हैं कि अगर हम इनको खेल खिलौनों के रूप में तब्दील कर देते हैं इन सारी एक्टिविटीज़ को तो बच्चे खूब खुशी खुशी ब्रश करना सीख जाते हैं और उनको फिर ये बला बला जैसी नहीं लगती है कि बला टालने की बात हो। तो अगर हम ब्रश सही से करते हैं तो ये प्लाक हम रोज़ के रोज़ रिमूव कर देते हैं और जिससे कि कैलकुलस बनता ही नहीं है। लेकिन जहाँ हमारी थोड़ी सी लापरवाही हुई नहीं कि प्लाक अगर किसी भी दांत से नहीं निकला और कुछ दिनों तक नहीं निकला, क्योंकि आपका ब्रश पीछे के दांतों तक नहीं पहुँच पाता है या आप बहुत ज़्यादा जल्दी में रहते हैं हमेशा तो फिर ऐसी स्थिति में वहाँ पे जब कैलकुलस बन जाता है तो फिर वो आप नहीं निकाल सकते, वो किसी डॉक्टर को ही निकालना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि जब कैलकुलस बन जाता है तो आप सोचिए कि उस कैलकुलस के अंदर हज़ारों हज़ार बैक्टीरिया होते हैं। एक छोटे से छोटे से कैलकुलस के टुकड़े में ट्रिलियंस ऑफ बैक्टीरिया होते हैं। तो अगर बैक्टीरिया आपके मुंह में रहेंगे तो वो बाकी दांतों का या जिस दांत के ऊपर वो हैं उसको भी तो सड़ाएंगे, उसका भी तो क्षय करेंगे। तो इस वजह से किसी भी हाल में बैक्टीरिया की कॉलोनीज को हमको बढ़ने नहीं देना है। और अगर ऐसा हो रहा है तो दांत हमें इंडिकेशन भी दे रहा है और जैसे जैसे हमें दांत इंडिकेशन दे वैसे वैसे हमें उसके ऊपर एक्ट करना चाहिए। And we should try go to the doctor, show to a dental professional and get the treatment done और अपनी प्रॉब्लम्स रेक्टिफाई करनी चाहिए। तो ये तो बात ये हो गई कि भाई हम किस प्रकार से अपने दांतों के बारे में जान सकते हैं कि भाई हमें uh, कब कब घंटी बजती है, अलार्म बजता है कि भाई अब हमारा वक्त आ गया है जो हमें दिखा लेना चाहिए, या हमें कौन-कौन सी सूचनाएं दांत दे रहा है अब हमें वो भी मालूम पड़ गया है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि दांतों से संबंधित भ्रांतियां क्या-क्या होती हैं, जो कि आम, मतलब आपने भी ये सुनी होंगी और शायद आप भी यही बातें एक दूसरे में भी करते होंगे और अपने दोस्तों के साथ में, या आप ऐसा, आपने ऐसा कहीं पढ़ा तो नहीं है, लेकिन आपके दिमाग में शायद आ, मतलब जनरेशन दर, दर जनरेशन ये बातें ट्रांसफ़र होती जाती हैं। कैसे ट्रांसफ़र हो जा, हो जाती हैं पता नहीं, लेकिन बस जैसे कुछ खेल होते हैं हमारे, आई स्पाइस है या कुछ ऐसी ऐसी हैं खेल भी हैं जो कि जनरेशन टू जनरेशन पास होते हैं। कुछ कुछ ऐसी कहावतें हैं जो पास होती आई हैं। तो इसी प्रकार से ये मिथ्स भी हैं जो कि हमारे पास पास होते जा रहे हैं। तो सबसे पहली मिथ क्या है जो कि आप भी इस बात से बिल्कुल आ, मतलब you must be also quite familiar with this कि ऊपर के दांत निकलवाने से आँखें कमज़ोर हो जाती हैं। ऐसा आपने सुना है ना कि ऊपर का दांत निकलवाएँगे तो आँखें कमज़ोर हो जाएँगी। ये बात बिल्कुल सरासर गलत है, ऐसा नहीं होता है। ऊपर के दांत निकलवाने से जनाब आँखें कमज़ोर नहीं होती हैं। ना आँखों का और दांत का दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है। तो इसलिए ये तो वही बात हुई कि भाई किसी के सारे दांत चले गए तो उसको तो अंधा हो जाना चाहिए, पर ऐसा तो नहीं होता है ना। तो इसी प्रकार से आँखों का दांत से कोई कनेक्शन नहीं है। दूसरी चीज़, जो दूसरी भ्रांति है वो ये है कि छोटे बच्चों के दांतों के लिए हम ब्रश का प्रयोग ना करें। जब बच्चों के दांत आते हैं तो हमें ब्रश नहीं करना चाहिए। लोग क्या करते हैं, उसको बस ऐसे ही उंगली से साफ कर लेते हैं। लेकिन जब भी आपको पहला दांत बच्चे के मुंह में दिखे तो उसको शुरू में तो आप रुई रुई में पानी डाल करके या गीली रुई से उसको साफ करें, और जैसे जैसे दो चार दांत और आ जाएं मुंह के अंदर तो फिर आप सॉफ्ट ब्रश से, और छोटे छोटे ब्रशेज आते हैं, उनसे दांतों को साफ करिए। लेकिन बच्चों के दांत भी ब्रश से साफ किए जाने चाहिए। तीसरी भ्रांति क्या है? तीसरी भ्रांति यह है कि भाई ये तो हम रोज़ सुनते हैं और मेरे यहाँ पे जितने डेंटिस्ट बंधु भी हैं वो सब भी इस बात से इत्तेफाक रखेंगे कि हर आदमी एक इस भ्रांति से ग्रसित है कि सफाई कराने से दांत कमज़ोर हो जाते हैं। सफाई कराने से दांत बिल्कुल कमज़ोर नहीं होते हैं। जब हम रोज़ शरीर को साफ करते हैं, सारे अंगों को साफ करते हैं, तो क्या वो कमज़ोर हो जाते हैं? नहीं, ऐसा तो नहीं होता है। तो ऐसा क्यों होता है कि आप सोचते हैं कि दांतों की सफाई से दांत कमज़ोर हो जाएंगे? दांत तो मजबूत हो जाएंगे, क्योंकि जब उनके ऊपर की प्लाक हटेगी, वो कैलकुलस हटेगा, गंदगी हटेगी, तो अपने आप ही धीरे धीरे करके उसमें हड्डी बनने लगेगी, ऊपर से मसूड़ा आने आने लगेगा और दांत मजबूत होते चले जाएंगे। तो ये भ्रांति बिल्कुल गलत है कि दांतों की सफाई से दांत कमज़ोर हो जाते हैं। और कई लोग तो ऐसा कहते हैं कि भाई हमने तो अपने दांतों की सफाई कराई, उसके बाद से ही हमारे दांत कमज़ोर हो गए। ऐसा नहीं है, क्योंकि आपके मुंह में बहुत मोटा मोटा कैलकुलस डिपॉजिट था और जब आपके डॉक्टर ने उस कैलकुलस को हटाया तो उसके बाद से दांतों के बीच में स्पेस हो गई। क्यों? क्योंकि वो space was because of the calculus, not कि ऐसा नहीं था कि वो कि वो स्पेस थी ही नहीं, वहाँ पे वो गंदगी थी। जैसे ही आपके डॉक्टर ने वो गंदगी हटाई, वैसे आपको ऐसा आभास होता है कि वहाँ पे स्पेस हो गई।
एक्चुअली वहाँ स्पेस ही रहनी चाहिए थी, लेकिन हमने अपनी लापरवाही की वजह से, सही ब्रशिंग ना करने की वजह से इतना कैलकुलस भर लिया था। तो इस वजह से अगर हम दांत साफ करते हैं तो धीरे-धीरे आपको डॉक्टर ये बताएगा कि आप ऐसे ऐसे ब्रश करिए, ऐसे मसाज करिए, धीरे-धीरे करके वहाँ पे हड्डी बनने लगेगी और उसके ऊपर मसूड़ा आने लगेगा और जो दांत है उसको वो धीरे-धीरे करके टाइट कर देगा। इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, इसलिए कोई जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है। जितना वक्त लगा है वहाँ की हड्डी जाने में, भाई वो भी तो काफ़ी वक्त था, बहुत समय के बाद में वहाँ से हड्डी गई है तो आने में भी तो थोड़ा वक्त लगेगा। अब तीसरी भ्रांति क्या है? तीसरी भ्रांति ये है, चौथी भ्रांति, कि जितना ज़्यादा ब्रश करेंगे दांत उतने ज़्यादा साफ रहेंगे। ऐसा नहीं होता। जितना ज़्यादा आप ब्रश करेंगे उतना आपके दांत कटते चले जाएंगे, सर्वाइकल अब्रेजन्स होते चले जाएंगे, दांत आपके कट जाएंगे। लेकिन दांत साफ करने के लिए केवल दो बार ब्रश करना काफ़ी है। और सच बात तो ये है कि अगर आप दो बार ब्रश करते हैं और तरीके से ब्रश करते हैं, सही तरीके से ब्रश करते हैं, तो अपने आप ही आपके दांत साफ हो जाएंगे और मजबूत रहेंगे मसूड़े। तो इस कुछ लोग क्या करते हैं कि बहुत बार ब्रश करेंगे, इतनी बार ब्रश करेंगे और सोचेंगे कि मैं तो इतनी बार ब्रश करता हूँ फिर भी मेरे दांत खराब हैं। दांत तो खराब ही रहेंगे। अगर आप इतनी बार ब्रश करेंगे तो दांत कट जाएंगे, इनेमल उसके ऊपर का कट जाएगा और उसके अंदर का डेंटिन एक्सपोज हो जाएगा, दांत सेंसिटिव हो जाएंगे आपके। तो इसलिए ब्रश दो ही बार करें और सही तरीके से करें, that is more than enough. अब एक और भ्रांति वो ये है कि गर्भावस्था में दांत का इलाज नहीं कराना चाहिए। गर्भावस्था में दांत का इलाज कराने का कोई निषेध नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप ना कराएं दांत का इलाज। आप बिल्कुल अपने गायनेकोलॉजिस्ट से संपर्क करके दांत का इलाज करवा सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप दांत का इलाज नहीं करवाते हैं, आपके दांत में दर्द है और आप प्रेग्नेंट हैं, तो ये तो बच्चे के लिए भी ज़्यादा हानिकारक है। तो इसलिए बेहतर है कि आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट से संपर्क करें और उसके बाद में जैसा वो कहें उस हिसाब से आप अपना ट्रीटमेंट डेंटिस्ट से ले लें। लेकिन किसी भी प्रकार से गर्भावस्था में दांत का इलाज वर्जित नहीं है। फिर एक भ्रांति यह है कि कुछ लोगों के, बाज़ लोगों के दांतों से खून निकलता है, मसूड़े से खून निकलता है, तो वो ये कहते हैं कि भाई मेरे तो बस मसूड़े से खून निकलता है, इसलिए मैंने उंगली से अपने दांत साफ करने शुरू कर दिए और जब से मैंने उंगली से दांत साफ करने शुरू किए हैं और मसूड़ों की मालिश शुरू की है, तब से मेरे दांत बहुत अच्छे हो गए हैं। ये बिल्कुल गलत है।
क्योंकि अगर आप उंगलियों से अपना दांत साफ करते हैं तो आप प्लाक कभी नहीं हटा पाएंगे जो कि आप टूथब्रश से हटा सकते हैं। उंगलियां आपकी खाना खाने के लिए बनी हैं, ना कि ना कि प्लाक हटाने के लिए, ना कि टूथब्रश का काम करने के लिए। टूथब्रश अलग काम करता है, उंगलियां अलग काम करती हैं, इसलिए उंगलियों का जो काम है उसको वहीं तक ही रहने दें और जो प्लाक रिमूवल का काम है या जो ब्रशिंग का काम है वो टूथब्रश से ही रहने दें। अगर आपके मसूड़े से खून आता है और इसलिए आप ब्रश नहीं कर रहे हैं तो ये बात गलत है। आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि मसूड़े से खून आना एक अलग समस्या है और उसका समाधान होना ज़रूरी है, ना कि इसलिए कि खून आ रहा है तो आपने ब्रशिंग करना ही बंद कर दिया। तो ये भी एक भ्रांति है जिससे अब आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद में कई लोग तो ऐसा मानते हैं कि भाई दांत का दर्द है तो दांत का दर्द तो हम अमरूद के पत्ते, लौंग, कुछ लोग अदरक, हींग ये रख करके और इसका पूरा सोल्यूशन कर सकते हैं। सोल्यूशन आप कर सकते हैं, आप दर्द निवारण कर सकते हैं। हो सकता है कि जिस रात आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है और उस समय आपका डॉक्टर आपके पास में अवेलेबल नहीं है तो आप बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। आप इन तरीके के घरेलू उपायों से अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं कुछ समय के लिए, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व करना नहीं हुआ। ये तो केवल प्रॉब्लम को आपने टाल दिया, लिंगर ऑन कर दिया। इसलिए बेहतर ये है कि अगर आप कोई घरेलू उपाय अपनाते भी हैं तो एक आध दिन आपने अपना लिया, लेकिन उसके बाद में आपको ज़रूर डॉक्टरी परामर्श लेना चाहिए। केवल इसी बात पे नहीं बैठ जाना चाहिए कि अब तो भाई हमारा काम हो गया है, हमने लौंग का तेल लगा लिया वहाँ पे और सब कुछ ठीक हो गया। आपको मालूम है लौंग के तेल से कितने पेशेंट्स आते हैं जो कि इतने बड़े बड़े छाले और नेक्रोस टिश्यू लेकर के आते हैं, वहाँ पे पूरा स्लफिंग हो जाता है, वाइट टिश्यूज़ बन जाते हैं जो कि जो कि ठीक नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा लौंग का तेल थोड़ी सी मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं वहाँ जहाँ आपको दांत में दर्द हो रहा है, लेकिन उसके बाद एक बार सुबह हो जाए और आप अपने डॉक्टर से टाइम लेकर के उनसे जाकर के मिल लें और अपने दर्द का कारण जान करके उसका निवारण ज़रूर ले लें। फिर कुछ भ्रांतियां, देखिए ये हम लोग भ्रांतियों की चर्चा कर रहे हैं कि क्या-क्या भ्रांतियां हैं, क्या गलत है और क्या सही है और क्या एक्चुअली क्या होता है और हमें कब डॉक्टर के पास में डॉक्टर से परामर्श ले लेना चाहिए। फिर उसके बाद में एक भ्रांति यह है कि जो दूध के दांत हैं उनका इलाज नहीं करवाना चाहिए क्योंकि वो तो गिर ही जाएंगे।
अब ये एक बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि अधिकतर पेरेंट्स जो आते हैं वो ये कहते हैं कि आ, हम जब उनसे कहते हैं कि भाई हम इनका एक्सरे करेंगे बच्चों का और वहाँ पे सूजन आ रही है, दर्द हो रहा है, तो हम एक बार देखना चाहते हैं कि क्या हो रहा है अंदर। तो कई पेरेंट्स ये राय के होते हैं कि क्या ज़रूरत है कुछ भी करने की, आप दांत निकाल दीजिए, इनका पक्का दांत तो आएगा, ये तो दूध का दांत है, ये गिर जाएगा। दूध का दांत है, गिर जाएगा, लेकिन अगर वो भगवान ने दिया है तो किसी न किसी कारणवश दिया होगा। Nothing happens without a reason. हर चीज़ का कोई ना कोई रीज़न होता है। वो दांत अगर है आपके मुंह में तो किसी न किसी रीज़न की वजह से है। तो जो दूध के दांत होते हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा आवश्यक होते हैं। पहली बात तो वो बच्चे के खाने चबाने, ओवरऑल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि अगर दांत स्वस्थ रहेंगे तभी बच्चा अच्छा खाएगा और तभी बच्चे की लंबाई बढ़ेगी, उसकी ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगा, मेंटल डेवलपमेंट होगा। कितनी सारी चीज़ें हैं जो डिपेंड करती हैं फूड एंड न्यूट्रिशन के ऊपर। तो इस वजह से ऐसा नहीं है कि दूध के दांत हमें निकलवा देने हैं, दूध के दांत हमको स्वस्थ रखने हैं, सुरक्षित रखने हैं। दूसरी चीज़, जो दूध के दांत होते हैं वो स्पेस मेंटेनर का काम करते हैं, यानी कि जो आने वाले दांत हैं, जो पक्के दांत या परमानेंट दांत नीचे से आएंगे, उनके लिए वो स्पेस बचा करके रखते हैं, जिससे कि ऐसा ना हो कि जब वो पक्का दांत 10 से 12 साल की उम्र में आए तो अगल बगल के दांत उसकी जगह ना ले लें। इस वजह से जो दूध के दांत हैं वो अपना वहाँ पे स्पेस अपनी मतलब बिल्कुल छेक करके रखते हैं। जैसे होता नहीं, हम अपनी स्पेस, हम कहीं जाते हैं, हम कुर्सी अपनी उस पर रुमाल रख लेते हैं, उस पर कुछ रख देते हैं, भाई ये हमारा हमारी सीट है। तो इसी तरीके से जो दूध के दांत हैं वो अपनी सीट रखते हैं, जिससे कि जो परमानेंट दांत आने वाले हैं उनको उनकी पूरी सीट मिल जाए और वो वहाँ पे आके आराम से बैठ जाए। इसी वजह से दूध के दांत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं और दूध के दांतों को जा कर के निकलवाना नहीं चाहिए। इनफैक्ट उनका आप एक्सरे करवाएं, जो आपको डॉक्टर बोल रहा है कि क्या उनका इलाज होना चाहिए वो इलाज करें, और लेकिन कुछ भी करके दूध के दांतों को बचाने की कोशिश करनी चाहिए, निकलवाने पे तवज्जो नहीं देना चाहिए, बचाने पे तवज्जो देना चाहिए। क्योंकि अधिकतर पेरेंट्स अभी भी यहाँ पे हैं जो कि यही सोच रहे होंगे कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हम निकलवा ही दें तो बेहतर है, आफ्टर ऑल पक्के दांत आ जाएंगे। अब मुझे मेरा ख्याल है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि क्यों दूध के दांत इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं और उनको वहाँ पे रहना क्यों इतना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो एक उस उम्र में होते हैं जब वो पक्के दांतों के लिए अपनी जगह बना करके रखते हैं। और अधिकतर जो पक्के दांत हैं उन दूध के दांतों की जगह में 10 से 12 साल की उम्र में आते हैं। तो इन दूध के दांतों को 10 से 12 साल तक वहाँ पे रहना है, अपनी जमा अपनी जगह बना करके रखना है।
जब अगर अगर बच्चे को दर्द होता है या उसके दांत सड़ गए होते हैं, वो 10 या 11 साल का होता है, तो डॉक्टर खुद ही कहते, कह देता है कि भाई अब दांत आप ये हटवा दीजिए, क्योंकि आने वाला दांत की जड़ काफ़ी कुछ बन चुकी है, दांत का इरप्शन होने ही वाला है, कुछ समय में हो जाएगा, तो इसलिए आप इसको निकलवा सकते हैं। दांत में सूजन आ रही है, दांत बहुत ज़्यादा सड़ गया है, उस सूरत में दांत हम निकलवा सकते हैं। लेकिन बच्चा पाँच साल का है तो दांत निकलवाने के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अभी इसको सात साल और इस दांत को वहाँ पे रहना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा कि वो दांत निकालना चाहता है या दांत बचाना चाहता है, किस उम्र में बच्चा है और किस उम्र में उसको तकलीफ आई है। एक और भ्रांति जो बहुत ज़्यादा आती है वो ये है कि एक बार हमने दांत में फिलिंग करवा दिया तो उसके बाद में दांत में कीड़ा नहीं लगेगा। ऐसा नहीं होता है। आपने एक बार फिलिंग करवा दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब दांत में कीड़ा ही नहीं लगेगा। जब फिलिंग हो गई तो इसका अर्थ ये हुआ कि अब वो एक नेचुरल दांत का पार्ट हो गया है, और जिस प्रकार से नेचुरल दांत को अगर साफ ना रखा जाए तो उसमें कीड़ा लग सकता है, उसी प्रकार से ये फिलिंग वाले दांत को भी अगर आप साफ नहीं रखते हैं तो उसमें भी कीड़ा लग सकता है। तो इसी वजह से अगर आपने एक बार कोई ट्रीटमेंट करवा लिया है, आपने फिलिंग करवा लिया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि बस आ, अब तो बात ख़त्म हो गई, अब तो उसमें कभी कीड़ा लगेगा ही नहीं। ऐसा नहीं है। कई बार पेशेंट आते हैं हमारे पास में और बोलते हैं कि हमारा ये दांत टूट गया है और आपको ये दांत ऐसा बना दीजिए कि फिर ज़िंदगी भर इसमें कष्ट ना हो। तो मेरा एक ही उनसे सवाल रहता है कि जो भगवान ने आपको दांत दिया वो भी टूट गया, तो फिर जो इंसान बनाएगा वो अपने भरसक प्रयास से बनाएगा। हर हर डॉक्टर अपना बेस्ट से बेस्ट ट्रीटमेंट देना चाहता है, तो टूटना या नहीं टूटना तो आपके हाथ में है। डॉक्टर तो अपना काम बहुत अच्छा बखूबी कर सकता है, लेकिन बाकी सब तो आप ही के हाथ में है कि आप उससे क्या खाते हैं, क्या चबाते हैं। तो यही सब बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए कि अगर हमें चाहिए कि हमारा ट्रीटमेंट बहुत अच्छा हो और हमेशा के लिए चले, तो हम भी अपने दांतों का, अपने मसूड़ों का सम्मान करें, उनको बहुत हिफाजत के साथ में रखें, उनको हम बॉटल ओपनर के जैसा इस्तेमाल नहीं करें। कई बार मैंने देखा है कि लोग कोल्ड ड्रिंक की बॉटल दांत से तोड़ देते, दांत से खोल देते हैं और बोलते हैं अरे ये देखिए, मतलब शेखी की बात है कि हमने दांत से बॉटल को खोल दिया।
तो दांत मिले हैं, दांत मिले हैं चबाने के लिए, खाने के लिए, ना कि बॉटल खोलने के लिए, ना कि अखरोट तोड़ने के लिए। कई लोग अखरोट भी उसी से तोड़ लेते हैं कि अखरोट तो मतलब इस तरीके के काम अगर हम दांतों से ना करें तो बेहतर होगा। अब आप ये कहेंगे कि पहले ज़माने में तो लोग दांतों से क्या क्या नहीं कर लेते थे, गन्ना भी चबा लेते थे, गन्ना काट के खा लेते तो सही बात है हुजूर, पहले ज़माने में वो सब कुछ कर सकते थे क्योंकि उनकी जो डाइट थी वो भी डिफरेंट थी, वो बहुत ज़्यादा फाइब्रस फूड लेते थे, इतना उनके डाइट में फाइबर होता था, उनके मसूड़े बिल्कुल पक्के, हड्डी मजबूत, दांत एकदम बिल्कुल ठोस ऐसे रहते थे। लेकिन हमारी तो डाइट ही चेंज हो चुकी है। अब हमारी जो जनरेशन, जो हमारी जनरेशन्स हैं वो थ्रू द generations diet में कितना ज़्यादा चेंज हो गया है, हमारी फाइबर डाइट में कितनी कम हो गई है और हम लोग अब फास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाने लग गए हैं। इस वजह से ये बात है कि जैसे पहले लोगों के दांत हुआ करते थे और वो गन्ना वगैरह तोड़ लेते थे, और कुछ लोग तो अभी भी अपने दांतों से ट्रक खींच लेते हैं और कई तरीके के काम कर लेते हैं, तो वो कुछ लोग कर सकते हैं जिनके पास में एक एबनॉर्मल टाइप की क्षमता है, शक्ति है। लेकिन मेरी ये राय है कि सब ना करें, आप उससे बिल्कुल भी वो काम ना करें जिसके लिए दांत नहीं बना है, आप वही करें जिसके लिए दांत बना है। खाने चबाने के लिए बना है, आप खाइए उससे, चबाइए उससे। अब मैं आपको ये बताना चाहती हूँ जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि हम दांतों की ब्रशिंग कैसे करें, हम दांतों की मसाज कैसे करें। तो ये अगर हम सीख जाते हैं तो बहुत सी समस्याएं हमारी सॉल्व हो जाती हैं। तो आइए हम लोग सीखते हैं कि हम दांतों की ब्रशिंग कैसे करेंगे। ये हमारे दांत हैं और ये हमारा ब्रश है। कभी भी जैसे कि अगर आप ब्रश ऐसे करते हो हॉरिजॉन्टली तो ये गलत है, आप ऐसे ब्रश नहीं करेंगे। ऐसे, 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 ये बिल्कुल गलत तरीका है ब्रशिंग का। ऐसे ब्रश नहीं करना है। तो ब्रश हम कैसे करेंगे? ब्रश करने के लिए आज से ही हम सब, अगर हम ऐसे ब्रश करते हैं, हॉरिजॉन्टल ब्रशिंग करते हैं, तो आज से हम चेंज करेंगे। जो जैसे मैं बताने जा रही हूँ वैसे करते हैं, वो वैसे ही जारी रखेंगे। हमेशा ब्रश को दांतों पे एक एंगल पे रखें, एक 45 डिग्री के कोण पे ऐसे रखें, मतलब कहने का अर्थ यह है कि थोड़ा सा टेढ़ा, और मसूड़े से दांत के ऊपर ब्रश लेकर के आए, मसूड़े से दांत के ऊपर, जिससे कि मसूड़ों की मालिश हो और दांतों की सफाई हो। तो आप ब्रश कैसे करेंगे? आप मसूड़े पे रखेंगे और मसूड़े से दांत के ऊपर ब्रश लेकर के आएंगे 45 डिग्री के कोण पे। ये देखिए, थोड़ा सा टेढ़ा करके इस तरीके से। पीछे भी करेंगे ब्रश, आगे, आराम से, धीरे धीरे, कोई जल्दी नहीं हमको।
मसूड़े से दांत के ऊपर लेकर के आएंगे, ये ऊपर के दांतों के लिए है, मसूड़े से दांत पे। अंदर की सतह में भी मसूड़े पे रखेंगे ब्रश और मसूड़े से दांत से ऐसे बाहर निकाल देंगे। इस तरफ भी मसूड़े से दांत पे, इस तरफ भी मसूड़े से दांत पे। कहने का अर्थ यह है कि केवल बाहरी ब्रश नहीं किया जाता है, अंदर की सतह को भी हमें ब्रश करना है और सेम मसूड़े से दांत पे। अब अगर हम नीचे की बात करते हैं तो कैसे होगा? ऊपर के दांत में तो हमारा स्ट्रोक ऊपर से नीचे था और नीचे के दांत में कैसा होगा? नीचे के दांत में नीचे से ऊपर, क्योंकि मसूड़ा नीचे है इसलिए मसूड़े पे ब्रश रखेंगे, थोड़ा सा एंगल पे रखेंगे और मसूड़े से दांत पर ब्रश करते हुए जाएंगे इस तरीके से। सिमिलरली अंदर की तरफ भी 45 डिग्रीज एंगल पे रखेंगे और मसूड़े से दांत पे ब्रश करेंगे। जब हमारा ये ब्रशिंग हो गया, यानी कि हमारे इस सरफेस का हो गया और अंदर की सरफेस का हो गया, तो जो हमारे खाने चबाने वाली सरफेस है उस पे हम सीधा ही ब्रश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको अभी बताया कि बहुत सारे गड्ढे होते हैं इस सरफेस पे, जहाँ पे कि सबसे ज़्यादा कीड़े लगने की संभावना होती है या दंत क्षय की संभावना होती है। यहाँ पे आप सीधा ब्रश करेंगे इस सरफेस पे और बाकी सब सरफेस पे आप एंगल पे ब्रश करेंगे। नीचे के दांत में नीचे से ऊपर, ऊपर के दांत में ऊपर से नीचे। यानी एक ही बात आपको याद रखना है कि मसूड़े से दांत पे आपका ब्रश जाना चाहिए। जब ये सब कुछ हो जाए उसके बाद में आप इस ब्रश से ही टंग क्लीन करेंगे। टंग क्लीनर इस्तेमाल ना करें, क्योंकि टंग क्लीनर आपके जो टंग के ऊपर फॉलिकल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब सॉफ्ट होती हैं, बहुत सेंसिटिव होती हैं, और अगर आप बहुत ज़ोर ज़ोर से टंग क्लीनर से टंग को क्लीन करते हैं तो उनके आ, उनमें चोट लगने की या उनके ट्रॉमा ट्रॉमा होने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए ब्रश से ही टंग को भी क्लीन करें। और क्या आप जानते हैं सबसे ज़्यादा जो बदबू पैदा करने वाले कीटाणु होते हैं वो टंग पे ही पनपते हैं। इसलिए अगर आप अपनी टंग को नियमित रूप से साफ करते रहेंगे तो मुंह से बदबू की परेशानी बहुत हद तक ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने ब्रश करना है। ब्रश का स, आ, कैसे आप ब्रश कैसा लेंगे, तो ब्रश आपको हमेशा सेंसिटिव लेना है। कभी भी हार्ड, मीडियम, सॉफ्ट इन ब्रशों से परहेज करें। जो बेस्ट ब्रशेज होते हैं वो या तो सेंसिटिव ब्रशेज होते हैं और या फिर बहुत super soft. Super soft brushes या सेंसिटिव ब्रशेस आपके लिए अच्छे हैं, क्योंकि अब हमारे दांत इतने कोई मजबूत नहीं हैं कि आप बहुत हार्ड ब्रशेस से या मीडियम ब्रशेस से अगर ब्रश करते हैं तो इनामल के कटने की संभावना बनी रहती है। इसलिए स्लिम सॉफ्ट ब्रश या सेंसिटिव ब्रशों का ही चयन करें। अब मैं आपको सिखाने जा रही हूँ कि आपको मसाजिंग कैसे करनी है। जैसे आपने ब्रशिंग सीखी, सेम वैसे ही आपने मसाजिंग करनी है, यानी कि उंगली से आप इंडेक्स फिंगर से आप मसूड़े से दांत पे हल्के प्रेशर के साथ में मसाज करेंगे, ऐसे धीरे धीरे हल्का सा दबाएंगे मसूड़े को और मसूड़े से दांत के ऊपर उंगली लेकर के आएंगे। इससे क्या होगा, जो मसूड़ा है वो दांत के ऊपर चढ़ेगा, उसके ऊपर वो जाकर के ग्रिप बनाएगा। और साथ ही जब आप मसाज करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन उस एरिया का बढ़ जाता है। हम फेशियल करवाते हैं मुंह में, हम क्यों ऐसा करते हैं, या मसाज करवाते हैं क्यों, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, तो फिर जो टिश्यूज़ होते हैं वो रिजुविनेट करते हैं, यानी कि उनके अंदर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने से रिपेयर और हीलिंग की क्षमता भी बढ़ जाती है। तो अगर आप इसी प्रकार से मसाज करेंगे तो हीलिंग और रिपेयर मसूड़ों की बढ़ जाएगी और you will yourself feel the difference. इसलिए मस, आप अगर आज से ही शुरू करते हैं मसाज तो एक हफ्ते में आप मुझसे कहेंगे कि आपको बहुत फ़र्क लग रहा है। तो मसूड़े से दांत के ऊपर आपको लेके आना है, यानी कि ऊपर के दांत में ऊपर से नीचे और नीचे के दांत में नीचे से ऊपर, मसूड़े से दांत के ऊपर, हल्के प्रेशर के साथ में, बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लगाना और बहुत कम भी नहीं, मीडियम प्रेशर से आपको मसूड़े से दांत के ऊपर उंगली लेकर के जाना है और मसाज करना है। This is the right way of massaging. तो हमने ये सीखा कि हम ब्रशिंग और मसाजिंग कैसे करेंगे, हमारा ब्रश कैसा होना चाहिए, और अभी मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ब्रश होल्डर में भी ब्रश को आपको कैसे रखना है। बट बिफोर that मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जहाँ पे ब्रश नहीं पहुंच पाता है वहाँ पे आप एक संश्लेषित धागा होता है जिसे हम डेंटल फ्लॉस कहते हैं। डेंटल फ्लॉस का आप इस्तेमाल करेंगे। ये डेंटल फ्लॉस है, आपने इस फ्लॉस को ऐसे निकाल लिया, इसी के अंदर ही एक कटर होता है, उससे आपने कट कर लिया। और अब इस फ्लॉस को आपको दांतों के बीच में जहाँ पे आपका खाना फंसता है या जहाँ पे कि आपका मसूड़ा फूल रहा है, कोई खाना वहाँ पे फंस गया है, तो वहाँ पे आप इस फ्लॉस को इस प्रकार से डालेंगे। हमेशा फ्लॉस को धीरे से दांतों के बीच में डाला जाता है और उसके बाद में इसको ऊपर नीचे का मूवमेंट नहीं देते हैं, लेकिन you have to pull it out sideways, इसको साइड से खींच दीजिए ऐसे। यानी कि जब आप फ्लॉस डालेंगे तो, तो आप धीरे से दांतों के बीच में इसको इंसर्ट करेंगे और इसको ऊपर ऐसे ऊपर नीचे नहीं करना है, रॉन्ग, ये फ्लॉसिंग का तरीका नहीं है। You have to put the floss inside दांतों के बीच में और उसके बाद में you have to pull it out sideways.
इससे मसूड़ों को ट्रॉमा नहीं होगा। लेकिन अगर आप ऊपर नीचे ऐसे करके करते हैं तो आपके मसूड़ों को भी ट्रॉमा होता है, मसूड़ों से खून निकलने लग जाता है और साथ में फ्लॉसिंग भी सही तरीके से नहीं होती है। तो आप इसको अंदर इंसर्ट करिए और उसके बाद में एक हाथ छोड़िए and pull it out sideways, एक तरफ से खींच दीजिए। This is the way to floss your teeth. और जिन जहाँ पे हमारा ब्रश नहीं पहुँच सकता, कहाँ नहीं पहुँच सकता, हमारा ब्रश दांतों के बीच में नहीं पहुँच सकता। अभी हमने ब्रश किया, हमने सरफेस सरफेसेस तो ब्रश कर ली, लेकिन दांतों के जो बीच की जगह है वहाँ पे हमारा ब्रश नहीं जा पाता, वहाँ पे फ्लॉस ही जा सकता है। और वहाँ पे अगर कोई पदार्थ चिपक गया है या कोई फूड इम्पैक्शन हो रहा है, वहाँ पे खाना फंस रहा है, तो वो केवल फ्लॉस के द्वारा ही निकाला जा सकता है। अब आपने फ्लॉसिंग का भी सही तरीका जान लिया। अब हम बात करते हैं कि हम अपने ब्रश को कैसे रखें। तो ब्रश को पहली बात तो एक खुले आ, खुले स्थान पर रखना चाहिए, जिससे कि वो वेंटिलेटेड रहे और उसके ऊपर कोई कीटाणु ना पनपे। नहीं तो अगर कोई ह्यूमिडिटी की जगह रहेगी जहाँ पे कि सीलन वीलन रहती है, या बाथरूम में उस जगह पे आपका ब्रश रहता है जहाँ पे कि बहुत पानी जमा रहता है, तो वहाँ पे कीटाणुओं के पनपने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आपके ब्रश के ऊपर भी ये कीटाणु पनप सकते हैं। तो इसलिए हमेशा अपने ब्रश को हवादार स्थान पर रखें। दूसरी चीज़ कि आप जो ब्रश है उसको हमेशा अच्छे से धो लें, जिससे कि ब्रश के अंदर पेस्ट चला जाता है। तो जो भी पेस्ट अंदर तक चला गया है, हम यूजुअली क्या करते हैं, ब्रश कर लेते हैं, उसके बाद में बस पानी से डाला और ब्रश को हटा दिया। लेकिन जो अंदर तक इसके पेस्ट चला गया है, जब आपने ब्रश किया है तो पेस्ट कई बार पेनेट्रेट करके नीचे तक पहुंच जाता है, वो तो वहीं रह जाता है, उसको आपको क्लीन करना है। तो वाटर जेट से या आप अपने उंगली के द्वारा ही इसको क्लीन कर सकते हैं। पानी के धार में रख दीजिए और सारा का सारा जो पेस्ट नीचे सेटल हो गया है वो पूरा निकल जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपना ब्रश को क्लीन करना है रोज़। साथ में ब्रश के ऊपर एक होल्डर होता है। कई बार आपने आपने भी ब्रश ख़रीदा होगा और उसके ऊपर एक कैप होती है और आप कैप के अंदर सुरक्षित अपना ब्रश रख देते हैं। ऐसा मत कीजिए, क्योंकि वो कैप से कई बार, जैसे कि अगर गर्मी का वक्त है तब तो ठीक है, तब तो भाई इवेपोरेट हो जाएगा पानी, उसके अंदर नहीं रहेगा ब्रश में। लेकिन अगर सर्दियों का वक्त है या बरसातों का वक्त है तो फिर वो होल्डर के अंदर पनपने लग जाते हैं कीटाणु। तो अपने ब्रश को कभी भी कैप लगा करके ना रखें, खुले स्थान पे साफ हवा में रखें। तीसरी चीज़, अगर आप चार पाँच लोग हैं और आप चारों पाँचों लोग परिवार में एक ही ब्रश होल्डर में अपने ब्रश रखते हैं तो ये ध्यान रहे कि आपके ब्रश एक दूसरे से संपर्क में ना आए। नहीं तो अगर आपको खांसी ज़ुकाम है या आपको किसी भी प्रकार की कोई ओरल बीमारी है तो वो दूसरे में, दूसरे ब्रश में भी ट्रांसफ़र होने का खतरा बना रहता है। तो बेहतर मेरे हिसाब से the best situation would be कि सबके अलग अलग अपने ब्रश होल्डर्स हों। सबके पास में अपने अपने ब्रश होल्डर हों और उसी में ही आप अपनी कंघी, ब्रश जो कुछ भी है वो अलग अलग रखें। That is that is always better. फिर कोविड नाइन्टीन के बारे में बात करते हैं कि कोविड नाइन्टीन के टाइम्स में तो बहुत ज़रूरी है जो आप दो से तीन महीने, सॉरी, डेढ़ महीने के अंदर, वैसे आपको ब्रश दो महीने में चेंज करना है, लेकिन कोविड के पीरियड में इट इज़ बेस्ट कि आप एक महीने से डेढ़ महीने में अपने ब्रश को चेंज कर लें। और अगर आपको कोरोना हो गया है, हो चुका है, तो तो ज़रूर अपना ब्रश चेंज कर लीजिए, बिकॉज यू नेवर नो कि कौन से बैक्टीरिया आपके कहाँ पे रह जाते हैं। और आप जैसे आप अभी वायरल इन्फेक्शन से ठीक हुए हैं तो यू वुड नॉट वांट कि आपकी इम्यूनिटी फिर से डाउन हो जाए। और जो वायरस तो यहाँ पे नहीं पनपेगा, लेकिन बैक्टीरिया ज़रूर पनपते हैं। और दूसरी चीज़, अगर आपको अभी सर्दी खांसी ज़ुकाम हुआ है हाल हाल में ही, तो भी बहुत ज़रूरी है जो आप अपना ब्रश चेंज कर लें। सर्दी खांसी जुकाम के बाद में अपने ब्रश को दोबारा इस्तेमाल ना करें, उसको आप चेंज कर लें। और और घर में किसी भी सदस्य को अगर कोरोना हुआ है या अभी उसको कोरोना है तो बहुत ज़रूरी है कि एक बार वो ठीक हो जाए तो सबसे पहला काम उसका ब्रश चेंज करना है। You will not carry on the same brush, क्योंकि यही चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें जो हम मात खा जाते हैं, क्योंकि हम बड़ी बड़ी चीज़ों के बारे में तो बहुत ज़्यादा सोच लेते हैं, लेकिन उमूमन छोटी छोटी चीज़ों से हम मात खा जाते हैं। तो इसलिए अगर हम इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं और अपने ब्रश के बारे में भी अब हमें जानकारी हो गई कि हम उसे कैसे रखेंगे, तो हमने ये देखा कि ब्रश आपको ऐसे रखना है कि खुली जगह पे रहे, हवादार रहे और सबके ब्रश अलग अलग हों, होल्डर में ना रखें। और कोविड पीरियड में एक महीना, मैक्सिमम डेढ़ महीना में अपने ब्रश चेंज कर लें। और अगर आपको रिसेंटली या कभी भी बीच में सर्दी खांसी जुकाम हो तो ज़रूर अपना ब्रश चेंज करें। तो फ्रेंड्स, हमने ऐसी बहुत सारी बातों के बारे में जाना दांतों से संबंधित, जो कि जो कि भ्रांतियाँ भी हैं और जिनकी वजह से हम लोग परेशानी में पड़ सकते हैं। और हमने कई सारी ऐसी चीज़ें भी जानी कि हम कैसे अपने दांतों को बचा सकते हैं। तो अब मैं आपके क्वेश्चंस देखती हूँ कि आपने क्या-क्या पूछा है। आप लोगों ने बोला है बहुत thank you, thank you so much.
Thank you thank you. किसी का सवाल तो मुझे दिख ही नहीं रहा है कि अकल दाढ़ उग रही है और उसके ऊपर मसूड़ा सूज रहा है, दर्द होता है, दाढ़ नहीं निकल पा रही, तो क्या करना चाहिए? नरेंद्र जी, आपको जाके डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि अगर वहाँ पे मसूड़ा सूज रहा है तो ज़रूरी है कि आप डॉक्टरी परामर्श लें, और जहाँ तक है आपका डॉक्टर आपका एक्सरे करके ये बताएंगे कि क्या वो दांत के पास में हड्डी है निकलने के लिए, is there enough space कि वो दांत वहाँ पे आ सकता है ओरल कैविटी में प्रॉपरली, या वो दांत निकालना पड़ेगा। तो क्योंकि हुआ क्या है, over the period of time हमारा जो जॉ का साइज़ है वो तो हो गया है छोटा, और जो हमारा टूथ का साइज़ है वो तो रह गया है वैसा ही का वैसा। तो जॉ का साइज़ छोटा होने की वजह से हमारे दांत अब पूरी तरीके से बाहर निकल नहीं पाते हैं, और स्पेशली अकल दाढ़ें तो लास्ट में आती हैं क्योंकि 18 साल के बाद आती हैं, इस वजह से बाकी सारी दाढ़ें तो अपनी अपनी जगह आ जाती हैं और उसको आने की जगह नहीं मिलती, इस वजह से उसको निकलने में प्रॉब्लम आती है, सूजन आती है, दर्द करती है, और अकल दाढ़ की यही समस्या होती है। आपका डॉक्टर आपका एक्सरे करके देख लेते हैं कि क्या वहाँ पे इनफ स्पेस है कि दाढ़ आ जाएगी। अगर ऐसा होता है तो वो आपके ऊपर के मसूड़े को काट के हटा देंगे और दांत आराम से निकल जाएगा बाहर। लेकिन अगर वहाँ पे जगह नहीं है तो फिर वो आपका दांत निकाल देंगे, नहीं तो जो उसके बगल वाला दांत है उसको खतरा बना रहेगा, वो ख़राब हो जाएगा, आपका खाना फंसता रहेगा, सूजन आएगी, बैक्टीरिया जैसे मैंने आपको बताया बैक्टीरिया की संख्या वहाँ बढ़ जाएगी और जो आपका बगल वाला दांत है उसके ख़राब होने के चांसेस बहुत अधिक बन जाएंगे। Uh, हनुमान सिंह जी पूछ रहे हैं, kindly also share the ideal brushing time. So the ideal brushing time Hanuman ji would be morning and evening. Morning after getting after getting up the first thing that we have to do is brush, and रात में खाना खाने के बाद सोने से पहले brushing is a must. Enamel हट जाने पर वापस लग सकते हैं क्या? राजेश जी, इनामल अगर हट जाता है तो फिर आ, बिल्कुल वो अगर वहाँ पे स्पेस है और इनामल दंत क्षय की वजह से हटा है या अब्रेजन की वजह से हटा है, दांत कट जाने के बहुत सारे रीजंस हैं इनामल हट जाने की, तो अगर वो दंत क्षय की वजह से हटा है तो फिलिंग करके दोबारा इनामल को रिपेयर किया जा सकता है। वही इनामल तो वापस कभी नहीं आएगा, जो एक बार चला गया वो चला गया। लेकिन ऑल्दो अब तो स्टडीज़ बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव वे में है, स्टेम सेल्स से इनामल डेंटिन रिपेयर मतलब दोबारा बनाने की, रीजनरेट करने की uh, प्रक्रिया में हैं हम लोग, मतलब टेक्नोलॉजी is so advanced. लेकिन फ़िलहाल जब तक वो नहीं आती है टेक्निक, तब तक तो हमारे रेस्टोरेटिव मटेरियल्स या हमारे फिलिंग मटेरियल्स ही इतने उम्दा हैं जो कि बहुत बढ़िया फिलिंग कर सकते हैं और इनामल का रिपेयर कर सकते हैं। Thank you Om Prakash Mathur ji, thank you Hanuman ji. और किसी के पास में कोई सवाल हो तो मुझसे uh, पूछें।
Thank you thank you आप सभी ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है। Thank you so much thank you और तो मुझे इसमें कोई सवाल नहीं दिख रहा है। अगर आपके पास में कोई और सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं अभी। देवेंद्र जी का I mean the duration of brushing Anita ji thank you duration of brushing. Hanuman ji, duration of brushing would be one to two minutes. That is more than enough. In fact, one minute is also more than enough. और uh, उससे ज़्यादा अगर हम बहुत ज़्यादा ब्रशिंग भी करते हैं तो ओवर ब्रशिंग से भी हम दांतों को दांतों का इनामल काट सकते हैं। दांतों का इनामल हम अब्रेट कर सकते हैं। क्योंकि आप जितना ब्रश करते हैं उतना घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है और फ्रिक्शन की वजह से इनामल का वेयर होता है। तो इसलिए बस उतना ही काफ़ी है। One minute would be more than enough. Devendra Shimali ji पूछ रहे हैं कि what precautions diabetic patients should take. बिल्कुल बहुत ही अच्छा सवाल है देवेंद्र जी आपका। इसमें डायबिटिक्स के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपने मसूड़ों की मालिश बिना फेल सुबह और शाम करें और मीठा खाने से तो बिल्कुल परहेज़ करें, क्योंकि वैसे ही उनका बैक्टीरिया का अक्यूमुलेशन होने की संभावना बहुत अधिक रहती है। तो इसलिए जहाँ तक हो सके वो ज़्यादा फाइब्रस डाइट लें डायबिटिक्स और uh, कुछ भी खाने के बाद में वैसे सभी लोग अगर खाना खाने के बाद में खीरा, टमाटर, गाजर ऐसे फ्रूट्स खाते हैं या फूड खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, जिनको कि हम डिटर्जेंट फूड कहते हैं, ये हमारे दांतों की सफाई कर देते हैं। ये फाइब्रस होने की वजह से दांतों के बीच में जाकर के जो भी खाना पदार्थ या जो भी फूड इम्पैक्शन हुआ रहता है उसको हटा देते हैं। इसलिए खाना खाने के बाद मिठाई खाने की जगह अगर आप गाजर खाते हैं या आप खीरा खाते हैं तो ये तो अमरूद खाते हैं, इस तरीके के फ्रूट्स वेजिटेबल्स खाते हैं तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा। ये डिटर्जेंट फूड कहलाते हैं जो अपने आप ही सफाई कर देते हैं। तो आपको स्पेशली डायबिटिक्स को इन बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो ये डिटर्जेंट फूड का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें और मीठे से परहेज़ करें। वो तो खैर हर कोई कहता है। और और सवाल है कि हाँ नरेंद्र जी <laughs> मैंने आपको थैंक यू, आभार आपका। ओपीजी क्या है? ओपीजी ऑर्थोपेंटामोग्राम है जिससे कि हम एक ही एक्सरे में सारे दांत देख सकते हैं। और जो छोटे छोटे एक्सरेज होते हैं उनको हम आई ओ पी एक्सरेज कहते हैं, यानी इंट्राओरल पेरियापाइकल। वो छोटे एक्सरे हैं, वो एक दो तीन दांत ही ले सकते हैं, मैक्सिमम चार दांत ले लेंगे। लेकिन अगर आपको पूरा मुंह देखना है एक साथ तो फिर हम ओपीजी एक्सरे करते हैं, जिसमें कि एक बर्ड्स आई व्यू, यानी कि हमको सब कुछ एक साथ पता चल जाता है कि दांतों के अंदर क्या हो रहा है, दांतों में, हड्डियों में, इनफैक्ट दांतों के साथ साथ उससे एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स भी उस ओपीजी के अंदर आ जाते हैं। इस देयर, कविता ने पूछा है, Navita thank you, thank you Navita, is there any connection between dental problems and heart? Absolutely, बहुत ही अच्छा सवाल है और बिल्कुल कनेक्शन है डेंटल प्रॉब्लम्स और हार्ट का। इनफैक्ट अब तो साइंस ये कहती है कि डेंटल प्रॉब्लम्स और हार्ट प्रॉब्लम्स का भी कनेक्शन है। डेंटल पेरियोडोंटल प्रॉब्लम्स यानी मसूड़े की समस्याओं का प्री मैच्योर बेबी होने से भी संबंध है, यानी कि सब तार आपस में जुड़े हुए हैं। तो अपने मसूड़ों का, स्पेशली गर्भवती महिलाओं को ज़रूर ध्यान रखना है कि वो अपने मसूड़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। इसीलिए मैंने गर्भवती महिलाओं के लिए अलग से बताया कि वो ये इसीलिए ध्यान रखें क्योंकि ऐसी स्टडीज़ दिखाती हैं कि पेरियोडोंटल प्रॉब्लम से या मसूड़ों की समस्याओं से प्री मैच्योर बर्थ हो जाते हैं, बेबी का प्री टर्म बर्थ हो जाते हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा ध्यान रखना ज़रूरी है। इम्प्लांट सेफ हैं in these Covid times? Urmila ji बिल्कुल बहुत सेफ हैं। और जिस प्रकार से देखिए, सेफ सेफ अगर प्रिकॉशंस के साथ में सब कुछ किया जा रहा है तो सब सेफ ही है, क्योंकि अगर कोविड टाइम्स भी हैं तो भी हम लोग तो पूरे प्रिकॉशंस के साथ में हर रोज़ सुबह से लेकर शाम तक तैनात हैं आप लोग की सेवा के लिए, हर वक्त जुटे रहते हैं, हर वक्त डटे हुए हैं, तत्पर हैं। इनफैक्ट लॉकडाउन पीरियड में भी हमने हमने किसी भी इमरजेंसी पेशेंट को जाने नहीं दिया, हर इमरजेंसी अटेंड किया, क्योंकि हमारा फ़र्ज़ है, हमारा कर्तव्य है, हमारा काम है। तो इसलिए अगर हम पूरे प्रिकॉशंस के साथ में आ, कोई भी प्रोसीजर करें, इम्प्लांट ही क्या, इम्प्लांट तो एक छोटी सी सर्जरी है, डेंटल एक्सट्रैक्शन तो उससे भी बड़ी सर्जरी है, क्योंकि जहाँ पे भी ब्लड का इन्वॉल्वमेंट है वो सर्जरी कहलाती है, चाहे वो इम्प्लांट सर्जरी हो, चाहे वो डेंटल एक्सट्रैक्शन हो, दांत निकलना भी एक सर्जरी है। तो अगर हम प्रिकॉशंस के साथ में कोई भी ट्रीटमेंट करते हैं तो वो बिल्कुल सेफ है, इम्प्लांट सर्जरी भी बिल्कुल सेफ है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है।
दांत मजबूत रहें, इसके लिए क्या खाना चाहिए और किससे परहेज करना चाहिए? बिल्कुल मैंने अभी आपको बताया राजकुमार जी ये सारी बातें कि आपको डिटर्जेंट फूड्स खाने हैं। अब से आपको आदत बनाना है कि प्रोटीन इनटेक ज़्यादा हो आपके डाइट में, कार्बोहाइड्रेट्स कम लें और मीठा वगैरह परहेज़ करें और खाना खाने के बाद में ये जो गाजर, एप्पल इस तरीके की चीज़ें खाएं जिससे कि दांत अपने आप ही साफ़ हो जाए। ब्रश करने से पहले आपके दांत 50% तो यही साफ़ कर देता है और बाकी आप ब्रशिंग और मसाजिंग और फ्लॉसिंग से साफ कर लेते हैं। एक मिनट से ज़्यादा समय तक ब्रश नहीं कर पाते क्योंकि मुंह में पेस्ट के घुलते ही, हाँ, कई लोगों को नवल जी ऐसी प्रॉब्लम आती है, उनको गैगिंग होती है। तो अगर ऐसी बात है तो आप पेस्ट कम लगाएं। अगर आप कम पेस्ट का इस्तेमाल करेंगे तो ये प्रॉब्लम थोड़ी सी कम होगी। और वैसे भी मैं आपको एक बात बता दूं कि ब्रशिंग का तरीका ही मेन है, जो पेस्ट है वो तो मात्र एक व्हीकल है। पेस्ट किस लिए है? ये जितने भी आप एड्स देखते हैं पेस्ट वगैरह के, all paste are the same, वो केवल एक ही काम करते हैं और वो है व्हीकल बनाने का। They are just a vehicle, they form foam, foaming action करते हैं। इसलिए आप अगर आ, थोड़ा कम पेस्ट लगाएंगे लेकिन ब्रशिंग का तरीका सही रखेंगे तो प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाएंगी, तो उतनी गैगिंग की समस्या नहीं होगी। प्रेम जी पूछ रहे हैं इम्प्लांट क्या लाइफ लॉन्ग सक्सेसफुल रहता है? बिल्कुल प्रेम जी, अगर इम्प्लांट के साथ में हड्डी का अटैचमेंट हो गया है अच्छे से, ऑसियो इंटीग्रेशन हो गया है और हड्डी वहाँ पे इम्प्लांट के चारों तरफ अच्छे से बन गई है, इट इज़ जस्ट लाइक जैसे भगवान ने आपको रूट दिया था वैसा ही बन जाता है ये। तो मेन चीज़ है उस हड्डी का इम्प्लांट के चारों तरफ ऑसियो इंटीग्रेट करना। अगर वो अच्छे से इंटीग्रेट कर जाती है तो लाइफ लॉन्ग इम्प्लांट में प्रॉब्लम नहीं आती है, लेकिन अगर ऑसियो इंटीग्रेशन में किसी प्रकार की समस्या रह जाती है because of the patient's immunity या उनके कोई सिस्टमिक डिजीज़ की वजह से, यानी कि अगर कोई और भी आ, साथ में प्रॉब्लम है, जैसे डायबिटिक हैं, ज़्यादा हो गई बीच में, बहुत ज़्यादा बढ़ गई, या कुछ और परहेज़ नहीं रख पाए, या कोई और प्रॉब्लम्स हो गई, आ, ऐसे कई सारी सिस्टमिक प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो अगर ऐसा कुछ हुआ और ऑसियो इंटीग्रेशन में या दांतों में बहुत ज़्यादा ट्रॉमा हो गया या किसी भी प्रकार से बस इम्प्लांट के चारों तरफ सही प्रकार से हड्डी का ना बन पाना ही इम्प्लांट का फेलियर होता है। अदरवाइज इम्प्लांट आराम से ज़िंदगी भर चलते हैं अगर उनमें बोन बन जाती है। और दूसरी चीज़ और है कि अगर इम्प्लांट फेल हो भी जाते हैं तो भी इसमें कुछ प्रॉब्लम की बात इसलिए नहीं होती है क्योंकि जैसे आपने दांत का कोई इलाज किया और दांत फेल हो गया तो आपको दांत निकालना पड़ता है, लेकिन इम्प्लांट अगर फेल हो जाता है तो वो इम्प्लांट अपने आप ही हिल हिल करके बाहर आ जाता है और हड्डी वापस से बन जाती है। तो आप यू डोंट लूज एनीथिंग और आपके डॉक्टर बाद में अलग हड्डी पे देख करके कि कोई और अगर उनको हड्डी की जगह सही मिलती है या कहाँ पे उनको बोन डेंसिटी प्रॉपर मिल रही है, वहाँ पे वो फिर से अटेम्प्ट कर सकते हैं implant. So that is not a problem at all Prem ji.
Husn ji thank you thank you Salim साहब। Thank you so much अब आपके पास में अगर और सवाल हो, सोनू जी थैंक यू लक्ष्मण जी पूछ रहे हैं कि मेरे नीचे के दोनों ओर की सभी दाढ़ ख़त्म हो चुकी है, खाने पर चपते रहने पर भी पूरी चीज़ नहीं निकलती। हाँ बिल्कुल लक्ष्मण जी, आपको जाके आपके डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा और हो सकता है कि आपके दांतों की जो जड़ें पूरी दिख रही हैं, यानी कि उनमें हड्डी नहीं है तो फिर आपको एक दूसरा आपको एक ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप इसी तरीके से इसको निगलेक्ट करते रहेंगे तो जो बची खुची हड्डी है वो भी चली जाएगी और फिर और प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए जहाँ तक हो सके जो भी हड्डी बची है कम से कम उसको बचाएँ और आगे और डिले ना करें अपना इस प्रॉब्लम को दिखा दें जल्दी। So thank you all. Devendra ji पूछ रहे हैं what is impact of drinking tea on teeth tea के अंदर फ्लोराइड होता है और चाय दांतों के लिए कोई बहुत ऐसा नहीं है कि बहुत ख़राब है, क्योंकि उसके अंदर फ्लोराइड होता है तो इनफैक्ट कुछ लोग तो ऐसा कहते हैं कि वो दांतों के लिए अच्छी है, लेकिन बात क्या है कि उससे स्टेनिंग हो जाती है। तो अगर आप चाय वगैरह पीते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आप कुल्ला करते रहें, टाइम टू टाइम आप कुल्ला करते रहें, जिससे कि स्टेन्स ना हो जाए, नहीं तो बहुत गंदे ब्राउन स्टेन्स टी और कॉफ़ी के आ जाते हैं। That is not good. Otherwise चाय अगर आप लिमिट पे पीते हैं, एक या दो चाय पीते हैं, दैट इज़ फाइन, लेकिन अगर कोई भी चीज़ की अति अति तो सर्वत्र विन, विनश्यते, तो अति तो विनाशी करेगी, तो इसलिए दो कप अगर आप चाय पीते हैं तो उसका दांत के ऊपर कोई ख़राब इफेक्ट नहीं है, लेकिन अति तो ख़राब है। सुचित्रा जी बोल रहे हैं please answer my question. Suchitra ji आपका क्वेश्चन क्या है? शायद आपने इम्प्लांट के बारे में पूछा था जो मैंने आपको बता दिया। आप एक बार फिर से अपना क्वेश्चन बता दें।
So thank you thank you so much my dear friends और uh, सुचित्रा जी का क्वेश्चन हाँ thank you are implants safe during Covid times Suchitra ji, मैंने अभी इसका पूरा जवाब दिया कि दे आर बिल्कुल सेफ इन कोविड टाइम्स कोई भी सर्जरी अगर प्रिकॉशंस के साथ में की जाए तो वो बिल्कुल सेफ है। और और प्रेम जी कह रहे हैं कि इतनी अच्छी जानकारी के बाद चंद शेर सुना दें तो सोने पे सुहागा। क्या बात है प्रेम जी, आज तो मैंने डेंटल ट्रीटमेंट के बारे में लेक्चर लिया था। <laughs> अब ये शेर का सेशन कभी और करेंगे, लेकिन जाने से पहले अगर कुछ याद आया तो ज़रूर सुना दूँगी। ब्लीचिंग इज़ गुड और बैड, सोनू जी पूछ रहे हैं। ब्लीचिंग इज़ गुड और बैड? ब्लीचिंग अभी इसको गुड और बैड से नहीं कहा जा सकता है, इसमें कुछ बैड नहीं है। द ओनली थिंग इज़ कि अब हमारे पास में ब्लीचिंग भी बहुत एडवांस्ड टेक्नोलॉजी के साथ में है, जो कि दांतों के ऊपर ज़्यादा ख़राब असर भी नहीं करती है। इसलिए ब्लीचिंग आप वाइटनिंग करवा सकते हैं और उसका कोई ख़राब इफ़ेक्ट नहीं होता है दांतों के ऊपर। Thank you Suchitra ji. And अब मैं जाने से पहले एक शेर सुनाती हूँ। लोगों से कहते सुना अक्सर, लोगों से कहते सुना अक्सर, जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, पर हमने ये महसूस किया है कि हम मिलते रहेंगे तो जिंदा रहेंगे। इसी नोट पर मैं आज्ञा लेती हूँ आप सभी से। Thank you so much. हम हमें ये संवाद जितना मुझे मज़ा आया आपके साथ करने में, मुझे उम्मीद है उतना ही मज़ा आपको भी आया होगा। Thank you so much.